आईपिल 2022 से बाहर नहीं हुई है चैनि सूपर किंग्स 14 अंकों के साथ भी कर सकती है पिले आफ के लिए क्वालिफाई जाने के पूरी खवर चैनल को सब्सक्राइब करें आईपिल से जुड़ी हर चोटी बड़ी अपडेट के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को जोईन कर सकते हैं लिंक आपको डिस्क्रिप्सन में मिल जाएगी अगर आप भी चाहते हैं कि महिंदर सिंग धोनी अगले साल भी चैनल को लाइक करना न भूले आईपिल 2022 में अभी तक चैनल को परकिंग्स का प्रदर सने काफी जादा निरासजनक रहा चैनल को परकिंग्स ने अभी तक खेले गए 10 मुकाबलों में से सिर्फ तीन ही मुकाबले जीते हैं जबकि 7 मुकाबलों में हर का सामना करना पड़ा है अगर हम पॉइंट्स टेविल की बात करें तो चैनल को परकिंग्स की टीम इस समय नोवे स्थान पर मुझूद है कई लोगों के मन में ये बात जरूर आएगी कि चैनल को परकिंग्स आईपिल 2022 से बाहर हो चुकी है और अब वो पिले ओफ में नहीं पहुँच पाएगी लेकिन आपको बता दे चैनल को परकिंग्स अभी तक पूरी तरह से बाहर नहीं हुई है चैनल को परकिंग्स के पास अभी भी मौका है कि वो पिले ओफ में पहुँच पाए राज़धान रोयल्स के खिलाफ पंजाब किंग्स को हार का सामना करना पड़ा है और पंजाब किंग्स की हार के साथ ही चैने सोपर किंग्स के पास एक और मौका बन रहा है आपको बता दें कहीं न कहीं टॉप और की जो टीम में है वो अपने बांकी बचे हुए मुकावलों को जीत लेंगी तो एक टीम ऐसी होगी जो 14 अंकों के साथ प्ले आफ के लिए क्वालिफाई करेगी चैने सोपर किंग्स बांकी बचे हुए चारों मुकावलों को अगर बड़े अंतर से जीत ले तो उसकी नेट रन रेट सबसे बैतर होगी और वो प्ले आफ के लिए क्वालिफाई कर पाएगी हलाकि ये कहना अभी जल्द बाजी होगी कि चैने सोपर किंग्स प्ले आफ में जरूर खेलेगी लेकिन उम्मीदें अभी कायम है इस बारे में आप अपनी राइनीशेट कमेंट करें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें